उपनिषदीय शिक्षा दर्शन। हमारे देश का शिक्षा का इतिहास ऋग्वेद काल से माना जाता है, क्योंकि ऋग्वेद काल के मंत्र हमारे तात्कालिक शिक्षा व्यवस्था को स्पष्ट करते हैं। वैदिक काल में हमारी शिक्षा में प्रकृति के मानवीय रूप, प्रकृति की उपासना आदि सभी से भरी हुई है। उस समय आत्मज्ञान पर बहुत बल दिया गया था। वैदिक साहित्य का एक बहुत बड़ा भाग उपनिषद ही है। हमारी वैदिक कालीन संस्कृति का समृद्ध रूप उपनिषद के रूप में ही देखने को मिलता है। यही कारण है कि वैदिक साहित्य को वेदांत के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उपनिषद वैदिक साहित्य का अंतिम भाग माना गया है। वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था को उस समय के ज्ञान एवं दर्शन के माध्यम से देखा जा सकता है। उपनिषदकालीन साहित्य में वैज्ञानिक, दार्शनिक एवं धार्मिक आदि सभी प्रकार के चिंतन आदि को देखा जा सकता है। वैदिककालीन साहित्य में हमारे मनीषियों ने वृहद रूप से जो अनुभव प्राप्त किया, जिसको व्यवहारिक रूप में लागू किया, वे सार रूप में दिए गए हैं। आज की तरह उस समय भी जीवन लक्ष्यों की प्राप्ति का एक बहुत बड़ा साधन शिक्षा के रूप में माना गया था। यद्यपि मानव के लक्ष्यों का निर्धारण तत्कालिक आवश्यकताओं एवं आदर्शों पर निर्भर करता है और हमारी आवश्यकताएँ और आदर्श जैसे जैसे बदलते जाते हैं, वैसे वैसे ही हमारी शिक्षा प्रणाली और शिक्षा के उद्देश्यों में परिवर्तन होता रहता है और यही कारण है कि इस परिवर्तन के परिणामस्वरूप शिक्षा के विभिन्न प्रकार के दर्शनों का विकास हुआ। शिक्षा के प्रमुख दर्शनों में आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद आदि मुख्य रूप से विकसित हुए। उपनिषद शिक्षा को हम मुख्य रूप से तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा एवं मूल्य मीमांसा के आधार पर देख सकते हैं। उपनिषदीय शिक्षा में तत्व मीमांसा। शिक्षा एवं जीवन की पूरी प्रक्रिया इस उद्देश्य पर आधारित होती है। हमारी आवश्यकताएँ और आदेशों के अनुसार शिक्षा के उद्देश्यों का निर्धारण होता है और यही कारण है कि हमारी शिक्षा के उद्देश्य जीवन के उद्देश्यों से जुड़े रहे हैं। व्यक्ति अपने जीवन के जो उद्देश्य और लक्ष्य निश्चित करता है, उसी के अनुकूल वह दर्शन अपनाता है और उस दर्शन की प्राप्ति के अनुसार अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करता रहता है। उपनिषदकालीन समाज में आध्यात्मिकता का बहुत महत्व था और इसके लिए व्यक्ति अपने जीवन में नैतिकता व मूल्यों के अनुसार कार्य करता था। यही कारण था कि उस समय की शिक्षा का महत्वपूर्ण उद्देश्य आत्मज्ञान प्राप्त करना था। आत्मज्ञान की प्राप्ति आध्यात्मिक चिंतन पर आधारित थी और इन सबका आधार आत्मा, परमात्मा, जीव मोक्ष, मुक्ति आदि माने जाते थे और यह माना जाता था कि जिसने इन सारे लक्ष्यों को प्राप्त कर लिया, उनका जीवन सफल हो गया। विभिन्न दर्शन का लक्ष्य उसी परम ब्रह्म की प्राप्ति था और सबका लक्ष्य एक ही था। यद्यपि इस एक लक्ष्य की प्राप्ति के लिए विभिन्न दर्शन और धर्मों द्वारा अलग अलग साधन या मार्ग बताए गए हैं। तत्व मीमांसा ग्रीक भाषा के दो शब्दों मेटा फिजिक्स से बना है।
मेटा का अर्थ परे, फिजिक्स का अर्थ प्रकृति से है। इस प्रकार तत्व मीमांसा का अर्थ यह लिया जाता है कि प्रकृति से परे क्या है, अर्थात जो संसार में दिखाई देता है उसके अलावा यथार्थ क्या है और ये संसार किन तत्वों से मिलकर बना है। यह सब तत्व मीमांसा के अंतर्गत देखा जाता है। आई आदर्शवादी दर्शन एक पाश्चात्य दर्शन की विचारधारा है, लेकिन हमारे प्राचीन दर्शनों में आदर्शवादी दर्शन देखने को मिलता है। जिस प्रकार आदर्शवाद सारे तत्व का आधार विचार माना गया है, उसी प्रकार भारतीय चिंतन में सारे संसार का आधार आत्मा या एक परम शक्ति को माना गया है। आदर्शवाद दर्शन में यह मानते हैं कि विचार शाश्वत होते हैं और ये कभी भी नष्ट नहीं होते हैं और इन विचारों के अनुसार ही व्यक्ति का जीवन चलता रहता है। भारतीय चिंतन में यह माना गया है कि शिक्षा का पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिसमें इन सब तत्वों का समावेश हो। प्रकृतिवादी दर्शन पूरी तरह भौतिकतावादी दर्शन है और यह मानता है कि इस संसार का आधार एकमात्र प्रकृति ही है। ये मानते हैं कि इस संसार का कर्ता और कारण प्रकृति है। प्रकृतिवाद के बाद प्रयोजनवादी दर्शन आया। यह भी एक भौतिकतावादी दर्शन है और यह दर्शन यह मानता है कि जो मानव जीवन के लिए उपयोगी है और जिसका मानव जीवन के लिए कोई उद्देश्य है वही सत्य है। यही कारण है कि यह दर्शन निश्चित मूल्यों, आदर्शों, उद्देश्यों आदि पर विश्वास नहीं करता। यह दर्शन मानता है कि मूल्य, आदर्श, उद्देश्य वही अच्छे हैं जो व्यक्ति के जीवन के लिए। उपनिषद की तत्व मीमांसा। ईशादि नौ उपनिषद जिसमें ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, ऐतरेय, तैत्तिरीय और श्वेतांबर उपनिषद में कठोपनिषद का एक महत्वपूर्ण स्थान है। इसका समुद्भव कृष्ण यजुर्वेद की कठ शाखा से हुआ है। इस उपनिषद में ऋषि पुत्र नचिकेता और यम के ब्रह्म तत्व के ज्ञान का रहस्यमय, मनोरमणीय तथा उपयोगी संवाद है। ब्रह्मानंद एवं भृगुवल्ली में विवेचित ब्रह्मविद्या के संप्रदाय प्रवर्तक वरुण है, अतः इन्हें वारुणी विद्या से अभिहित किया गया है और शिक्षावल्लियों का संबंध संहिताओं से है जिसका नाम संहितोपनिषद रखना उचित है। आत्मा परमात्मा, इसमें पुनर्तः ब्रह्मतत्व का ही निरूपण मिलता है, किंतु विद्या की प्राप्ति के लिए चित्त की शुद्धता, संपूर्ण विषयी भोगों से दूर एकाग्रचित्ता तथा गुरु कृपा परम आवश्यक है। अतः उपनिषदों की शिक्षावलियों में चित्त की शुद्धता एवं एकाग्रता के लिए शिष्य और आचार्य के लिए कुछ उपास्य विधियों तथा शिष्टाचारों का प्रतिपादन मिलता है। साथ साथ गुरु शिष्य संबद्ध व्यवहारों का भी वर्णन दृष्टिगोचर होता है। उपनिषदों में परमतत्व की मीमांसा दो विधियों से की गई है, एक तो विषयगत विश्लेषण से और दूसरे विषयगत विश्लेषण से। इसके सिद्धांत का आधार है असत से सत उत्पन्न नहीं हो सकता और सत का अभाव कभी नहीं होता। विषयगत विश्लेषण सारतत्व एवं आभास के मध्य, अमर और नश्वर के मध्य तथा अक्षर और क्षर के मध्य भेद को आधार बनाकर आगे बढ़ता है। संसार के अंदर ये दो सत्व है, क्षर और अक्षर। अपरिवर्तनशील अक्षर है। हम यह नहीं कह सकते कि वह परिवर्तनशील, जिसका यहाँ निर्देश किया गया है, सर्वोपरि सत्ता है, जिसका घोषित कठोपनिषद के प्रारंभ से हुई है।
सहनाववतु विद्विषावहै तथा ईशावास्योपनिषद इस तथ्य की घोषणा निम्नवत करता है। ऊँ पूर्वामद पूर्णमित पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। अर्थात ऊँ वह परब्रह्म पूर्ण है और यह कार्यब्रह्म भी पूर्ण है, क्योंकि पूर्ण से पूर्ण की ही उत्पत्ति होती है तथा प्रलयकाल में पूर्ण कार्यब्रह्म का पूर्णत्व लेकर अपने में लीन करके पूर्ण परब्रह्म ही बचा रहता है। अर्थात वह प्रकृति है जो परिवर्तनों से पृथक है। इस आनुभाविक लोक में हमें नश्वर और अनश्वर दोनों ही पक्ष मिलते हैं। यद्यपि संसार में परिवर्तनों की तुलना में प्रकृति नित्य है तो भी यह निरपेक्ष रूप से यथार्थ नहीं है, क्योंकि इसका आधार भी सर्वोपरि जगत का स्वामी है। यह सर्वोपरि आत्मा ही यथार्थ में अमर है जो नित्य का आश्रय स्थान है। आत्मा का यथार्थ स्वरूप शुद्धत्व, निष्ठायत्व, एकत्व, नित्यत्व, शरीरत्व और स्वर्गत्व आदि है। आत्मा का ऐसे लक्षणों वाला यथार्थ स्वरूप उत्पाद्य, विकार्य, आत्य और सत्कार्य अथवा कर्ता भोक्ता रूप नहीं है, जिससे कि वह कर्म का शेष हो सके। संपूर्ण उपनिषदों की परिसमाप्ति आत्मा के यथार्थ स्वरूप का निरूपण करने में ही होती है। रामानुज अपने विशेष सिद्धांत की अनुकूलता को ध्यान में रखकर क्षर का अर्थ प्रकृति तत्व और अक्षर का अर्थ जीवात्मा करते हैं, फिर भी पुरुषोत्तम अथवा सर्वोपरि आत्मा को इन दोनों से उत्कृष्ट एवं ऊपर बताते हैं। हमारे लिए यह संभव है कि पुरुषोत्तम के भाव की व्याख्या करने में हम उसका एक ठोस मूर्त रूप व्यक्तित्व स्वीकार कर ले, जो कि सीमित और असीम के मिथ्या अमूर्त भावों से उत्कृष्ट हो। कठिनाई केवल यही है कि ब्रह्म को, जिसे सीमित जगत का भी आधार बताया गया है, केवल अमूर्त रूप नहीं समझा जा सकता है। इस पृथ्वी की सभी वस्तुओं में क्षणिकता लक्षित होती है। हमारी चेतना की पृष्ठभूमि में इस प्रकार का एक विश्वास अवश्य है कि ऐसी कोई वस्तु अवश्य है जो नष्ट नहीं होती, क्योंकि अभाव से किसी वस्तु की उत्पत्ति नहीं हो सकती। वह यथार्थ सत्ता रूपी परम सत सदा बदलती रहने वाली प्रकृति नहीं हो सकती है। वह सर्वोपरि परब्रह्म है। यह अनादि, अनंत और कूटस्थ या चट्टान की तरह दृढ़ है, जबकि केवल समयरहित और अंतररहित सत्ता अनादि प्रवाह बसना है। यथार्थ में दृष्टा वही है जो कि सर्वोपरि प्रभु को सब वस्तुओं में एक समान विद्यमान रहने वाले करके देखता है, जो कि सर्वोपरि प्रभु है और सभी वस्तुओं के नष्ट होने पर भी नष्ट नहीं होता है। उपनिषद एक ऐसी असीम सत्ता में विश्वास करता है जो सब सीमित वस्तुओं की आधारभूत है और उनमें जीवन का संचार करता है। जीवात्मा सदा ही अपने आप से असंतुष्ट रहती है और बराबर कुछ अन्य बनने के लिए संघर्ष करती रहती है। अपने सीमितता के ज्ञान में भी अनंत का भाव विद्यमान है। सीमित जीवात्मा, जिसकी शक्तियां परिमित है और जो सदा ही अपनी डैखमय अवस्था से ऊपर उठने का प्रयत्न करती है, परमार्थ रूप से यथार्थ नहीं है। यथार्थ आत्मा का स्वरूप अनश्वरता का स्वरूप है। उपनिषद आत्मा के अंदर स्थायित्व के अंश को खोजने का प्रयत्न करती है, वह जो कि सदा ही ज्ञात या प्रमाता अथवा विषयी है, ज्ञेय या प्रमेय अथवा विषय नहीं है। क्षेत्र स्थापन अथवा पदार्थ है और क्षेत्र पदार्थ का ज्ञाता अथवा विषयी है।
जो कुछ जाना जाता है वह ज्ञाता की समाप्ति नहीं है। मनुष्य की आत्मा के अंदर ज्ञाता का अंश है, जो समस्त परिवर्तनों के अंदर भी अविचल और बराबर एकरस होता है। यह अनादि, अनंत, अखंड है, कालबाधित एवं स्वयंभू है। मनुष्य के व्यक्तित्व को उसके बनाने वाले शरीर, मन और जीवात्मा के अवयवों में से अलग करके उपनिषद इनमें से उस तत्व को खोज निकालने का प्रयत्न करता है जो सदा रहता है। शरीर स्थायी नहीं है, क्योंकि इसका अंत है। यह एक क्षणिक ढांचा है। इंद्रियों का जीवन भी अल्पकालिक, चंचल तथा विकारयुक्त है। मन भी सदा परिवर्तनशील है। यह अब एक ज्ञाता विषयी के लिए ज्ञेय पदार्थ है। ये वे साधन हैं जिनके द्वारा आत्मा कार्य करती है। इनकी स्वतंत्र सत्ता का कोई अर्थ नहीं है। आभ्यंतर तत्व जो समस्त ज्ञान का आदि स्रोत है। इसी संदर्भ में कठोपनिषद के द्वितीय वल्ली के प्रारंभ में कहा गया है कि ब्रह्म अत्यंत दुर्विज्ञेय है। अतः ब्रह्मतत्व का प्रकारांतर से फिर भी निश्चय करने का प्रयास किया गया है, जिसमें पुर्मिकादश एतद्वय तत् अर्थात उस नित्य विज्ञान स्वरूप अजन्मा आत्मा का पुर ग्यारह दरवाजों वाला है और वह इस शरीर के रहते हुए ही कर्मबंधन से मुक्त हुआ ही मुक्त हो जाता है। निश्चय यही वह ब्रह्म है। कठोपनिषद में आगे वर्णन मिलता है कि वाणी से मन, मन से बुद्धि, बुद्धि से आत्मा तथा आत्मा से परमात्मा की सीढ़ी से ही परम तत्व को जाना जा सकता है। इनकी महत्ता का भी यह क्रम बताया गया है। यह वह तत्व है जो सबको एकत्र रखता है और बराबर, यहाँ तक कि सुषुप्ति या प्रगाढ़ निद्रा में भी उपस्थित रहता है। परस्पर सबको जोड़े रखने का यह कार्य इंद्रियों का नहीं हो सकता, न बुद्धि का ही हो सकता है। ज्ञाता या विषयरूपी तत्व एक अनिवार्य तथा आवश्यक आधार है, जिसके ऊपर ज्ञेय जगत, जिसमें आनुभाविक आत्मा भी सम्मिलित है, स्थिर है। यदि ज्ञाता को छोड़ दिया जाए तो ज्ञेय का भी लोप हो जाता है, किंतु स्वयं ज्ञाता का लोप नहीं होता, भले ही ज्ञेय का लोप हो जाए। इस अमर रहने वाले तत्व का विवरण बहुत परिष्कृत रूप में उपनिषद में दिया गया है। कठोपनिषद के अनुसार वह गमन करने वाला है, आकाश में चलने वाला सूर्य है, वसु है, अंतरिक्ष में विचरने वाला है, सर्वव्यापक वायु है, वेदी पृथ्वी में स्थित होता अग्नि है, कलश में स्थित सोम है। इसी प्रकार वह मनुष्यों में गमन करने वाला, देवताओं में जाने वाला, सत्य या यज्ञ में गमन करने वाला, आकाश में जाने वाला, जल, पृथ्वी, यज्ञ और पर्वतों से उत्पन्न होने वाला सत्यस्वरूप और महान है। अर्थात वह अजन्मा और अमर है। चूंकि उसका आदि नहीं है, इसलिए अंत भी नहीं है। वह अजन्मा, नित्य, शाश्वत और पुराण पुरुष आत्मा शरीर के मारे जाने पर भी नहीं मरता है। शस्त्र इसको काट नहीं सकते, अग्नि इसे जला नहीं सकती, न पानी ही इसको गला सकता है, वायु इसे सुखा नहीं सकती। यह नित्य, स्थायी, सर्वव्यापक, स्थिर रहने वाला, अचल और सनातन है। बुद्धि, मन और इंद्रियां जड़ प्रकृति के ही विकार है, किंतु यह सब विकृति भी आत्मा की उपस्थिति से ही संभव है। प्रमाता या ज्ञाता आत्मा, जो हमारे अंदर है, शांत एक समान, बाहर जगत में अनासत है।
यद्यपि इसका आधार भी वही है और अंतःव्याप्त साक्षी है। सांसारिक व्यक्तियों में हमें विषय और विषय का परस्पर संयोग मिलता है। अनुभव करने वाले व्यक्ति विषयी के दैवीय तत्व है जो ज्ञेय पदार्थों से मर्यादित है। इस संसार के अंदर विषय और विषय सदा एक साथ मिलते हैं। केवल विषय या पदार्थ का ही परम इंद्रियातीत अस्तित्व नहीं है। विषयी जो विषय से उत्कृष्ट है, विषय का आधार है। इस शरीरस्थ देही के भ्रष्ट हो जाने पर, इस देह के मुक्त हो जाने पर भला इस शरीर में क्या रह जाता है, अर्थात कुछ भी नहीं रहता, यही वह ब्रह्म है। आत्मा के अस्तित्व के इस प्रतिपादन के आधार पर और उपनिषदों की अंतर्दृष्टि के समर्थन द्वारा की आत्मा अथवा निर्मल ज्ञाता हमारे शरीर के मिट्टी में मिल जाने पर भी अछूता अथवा अप्रभावित बचा रह जाता है। उपनिषदों में आत्मा और परमात्मा की एकता का प्रतिपादन हुआ है। क्षणिक सत्ता वाली इंद्रियों और शरीर के पीछे आत्मा है। संसार के क्षणिक पदार्थों की पृष्ठभूमि में ब्रह्म है। दोनों ही एक है, क्योंकि दोनों का स्वभाव एक समान है। इसकी यथार्थता प्रत्येक मनुष्य के अपने अपने अनुभव का विषय है और उसे वह स्वयं ही अनुभव कर सकता है। अपरिवर्तनशील की व्याख्या परिवर्तनशील की परिभाषा के द्वारा करने के सब प्रयत्न निष्फल सिद्ध होंगे। यह ठीक है कि उपनिषदों में अंतर्दृष्ट से जानी गई परमार्थ सत्ता संसार की तर्कसंगत आधारभूमि है, ऐसा सिद्ध करने का तर्कसंगत प्रयास किया गया है। यदि यह संसार अनुभव का विषय है और एक अव्यवस्थित भ्रांति नहीं है तो हमें एक निरुपाधिक परमरूप यथार्थता की भी आवश्यकता है, किंतु हमें इस विषय पर बहुत सावधान रहना चाहिए कि हम अनंत और शांत दोनों क्षेत्रों की पारस्परिक विभिन्नता का विरोध न करें। इससे हमें शांत के विषय में ब्रह्मपूर्व विचार मिलेगा। जो बात सबसे प्रथम हमारे लक्ष्य में आती है, वह यह है कि क्षणिक स्वभाव शांत और यथार्थ स्वरूप अनंत में भेद है, किंतु यही सब होता तो अनंत असीम भी सीमित हो जाएगा तथा ऐसे रूप में परिणत हो जाएगा जो शांत है, क्योंकि विरुद्ध गुण और बहिष्कृत सीमाबद्ध सत्ता ही असीम की सीमा बन जाती है। यह समझना अनुचित होगा कि अनंत कोई ऐसी वस्तु है जो शांत अथवा सीमित के अंदर से हठात बाहर आ गई हो। यह स्वयं ही सच्चे अर्थों में शांत है। सीमित ही अनंत का रूप है और वह अनंत ही शांत के अंदर यथार्थ अर्थों में शांत है। सीमित ही अनंत का रूप है और वह अनंत ही शांत के अंदर यथार्थ सत्ता है और ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो उसके साथ साथ या बराबर में हो। शांत पदार्थ समूह में जो अनंत का अंश है, यदि हम उसे दृष्टि से ओझल कर दे तो हमें एक अंतविहीन उन्नति का सामना करना होगा जो शांत जगत की विशेषता है। यह अंतविहीनता ही शांत के क्षेत्र के अंदर उन्नत की विद्यमानता का लक्षण है। शांत अपने को इससे अधिक रूप में व्यक्त भी नहीं कर सकता, जैसे कि अनंत को शांत बना दिया गया हो। अनंत और शांत के बीच भेद करना केवल शिथिल विचार का लक्षण है। यथार्थ में अनंत ही सत्य है और शांत केवल अनंत का सीमित रूप है।
इससे परिणाम यह निकला कि इंद्रियातीतता और अंतर्यामिता आदि परिभाषाएँ अनुपयुक्त है, क्योंकि परम तत्व से भिन्न कुछ भी नहीं है। इसकी वे कल्पना कर लेती है। परम सत्ता की व्याख्या के लिए किसी भी उपाधि या लक्षण का प्रयोग किया जाए, सब पर्याप्त है। इसका वर्णन करते हुए कहा जाता है कि यह न सत्स्वरूप है, न असत ही है, न आकृतिमान है और न आकृतिविहीन ही है। अर्थात यथार्थ सत्ता निर्विकार है, स्वतंत्र सत्ता वाली है और देश, काल एवं कार्यकरण के नियम से जकड़े हुए समस्त ब्रह्मांड की पृष्ठभूमि में है। उपनिषद दर्शन में अद्वैत अर्थात जीवन और ब्रह्मा की एकता के सिद्धांत को सत्य बताती है। सर्वोपरि ब्रह्मा एक निर्विकार स्वतंत्र सत्ता है, जिसके विषय में वेदांती वर्णन करते हैं और जिसे तपस्वी लोग प्राप्त करते हैं। यह सबसे ऊँचा स्तर है और आत्मा के कालक्रम से गति करने का सर्वोपरि लक्ष्य है। यद्यपि अपने आप में यह गति नहीं है, अपितु एक स्तर है जो मौलिक है, सनातन है और सर्वोपरि है। ब्रह्मा की अपरिवर्तनीय नित्यता ही सब चराचर एवं विकसित जगत का आधार है। ब्रह्म के कारण उनका अस्तित्व है, बिना इसके उसकी कोई सत्ता नहीं है। यद्यपि यह किसी को बनाता नहीं करता कुछ नहीं और किसी का निर्णय नहीं करता। दोनों अर्थात ब्रह्म और जगत स्वरूप में परस्पर विरोधी प्रतीत होते हैं। यदि हम संसार की यथार्थता का खंडन भी करें और इसे केवल एक आभास मात्र माने तो कुछ तो तत्व मानना पड़ेगा, जिसका कि यह आभास है। निरंतर अपने से ऊपर उठने के लिए संघर्ष करते रहने के कारण संसार अपनी यथार्थता करे स्वयं दर्शाता है, किंतु परब्रह्म अपने आप में स्वयं लक्ष्य है और वह अपने से परे अन्य किसी लक्ष्य या उद्देश्य का ध्यान नहीं करता। चूँकि संसार परब्रह्म के ऊपर आश्रित है, इसलिए परब्रह्म को कभी कभी परिवर्तन रहित और परिवर्तनशील दोनों ही कहा जाता है। संसार के अंतर्रहित विवरणों और विरोधों का अस्तित्व केवल इसलिए है कि यह मनुष्य के मन को ऐसी दिशा में मोड़ दे, जहाँ सब विरोधों पर विजय प्राप्त किया जाता है और एक तारतम्यविहीन चेतना में से प्रेम संबंध स्थापित किया जाता है। जहाँ एक और संभव समस्त संबद्ध तथा विरोधी इसी के ऊपर आश्रित है, यह उनका विरोधी नहीं है, क्योंकि उनका एकमात्र अधिष्ठान जो यही है। यह तो हम ठीक ठीक नहीं जानते कि यह संसार किस प्रकार से परब्रह्म का आश्रित है, किंतु इतना हमें निश्चय है कि परब्रह्म के बिना संसार भी नहीं हो सकता था। एक बार समुद्र चुपचाप सोने वाला है, तो दूसरी ओर अत्यंत क्षुब्ध भी है। हम नहीं जानते कि दोनों ठीक ठीक किस प्रकार से परस्पर संबद्ध है। हम इस अज्ञान को माया कहकर छिपा लेते हैं। दोनों एक ही हैं तो वे भिन्न भिन्न प्रतीत होते हैं और यह प्रतीत माया के कारण है। इंद्रियातीत यथार्थता यद्यपि परिवर्तन से परे है तो भी परिवर्तनों का निर्धारण करती है। दार्शनिक दृष्टि से हमें यहीं ठहर जाने को बाध्य होना पड़ता है। किसने प्रत्यक्ष रूप से देखा और कौन निश्चयपूर्वक घोषणा कर सकता है कि यह चित्र विचित्र सृष्टि किससे उत्पन्न हुई और क्यों उत्पन्न हुई?
जीवात्मा के संबंध में वही समस्या है, क्योंकि यहाँ एक स्वतंत्र विषयी और विषय के बीच में परस्पर के संबंध का प्रश्न है। हम नहीं जानते कि एक अमर साक्षी रूप जीवात्मा और चेतना के प्रवाह के रूप निरंतर होते हुए परिवर्तनों के मध्य में परस्पर का बंधन कैसा है। इस कठिनाई को हल करने के लिए शंकर ने अभ्यास की कल्पना की। विषय और विषय दोनों का परस्पर संयोग नहीं हो सकता, क्योंकि विषयी प्रमाता जीवात्मा के हिस्से जो नहीं है इसका परस्पर संबंध समवाय संबंध अर्थात अंगागी भाव संबंध भी नहीं हो सकता, जिसके एक दूसरे से पृथक न हो सके, क्योंकि ये कार्यभाव कारण से तो परस्पर संबंध नहीं है। इसलिए शंकर इस परिणाम पर पहुँचे कि इन दोनों का परस्पर संबंध अभ्यास के रूप का है, अर्थात एक दूसरे को और उन दोनों के गुणों को भ्रम के कारण जो वह नहीं है वैसा मान लेना और यह विषयी तथा विषय के स्वरूप में भेदन करने के कारण होता है। जैसे सीप को भ्रम के कारण चांदी समझ लेना, रस्सी को भ्रम से सांप समझ लेना। दोनों का परस्पर संपर्क प्रतीतिमान अथवा मिथ्या ज्ञान है और सत्य ज्ञान प्राप्त कर लेने पर यह अभ्यास विलुप्त हो जाता है। उपनिषदों का आदर्शवाद आध्यात्मिक है, जिसमें प्रेम, प्रार्थना और भक्ति सबका समावेश है। जब तक हमें परब्रह्म का साक्षात्कार नहीं होता और हम आनुभाविक जगत के पक्ष से ही कार्य कर रहे हैं, हम उक्त विषय की व्याख्या सर्वोपरि ईश्वर की, जिसे उपनिषद में परमात्मा कहा गया है, कल्पना के आधार पर कर सकते हैं। परमार्थ सत्ता का अशरीरधारी होना ही मनुष्य की दृष्टि में उसका पूर्ण महत्व नहीं रखता। उपनिषदों के आदर्शवाद को मनुष्य जाति के दैनिक जीवन के अनुकूल बनाने के लिए उत्सुक है और इसके लिए वह उक्त यथार्थ परम सत्ता को दैवीय क्रिया तथा प्रकृति के कार्यों में भाग लेने के विचार का समर्थन करती है। यह हमारे सामने एक ऐसे ईश्वर की कल्पना प्रस्तुत करती है जो मनुष्य के कुल जीवन के लिए संतोषप्रद है। उपनिषद का ईश्वर ऐसी यथार्थ सत्ता है जो केवल अनंत और केवल शांत दोनों से ऊपर है। परमात्मा संसार का उत्पादक तथा कारण है जो अविभाज्य शक्ति के रूप में समस्त प्राणी मात्र में व्याप्त है। नैतिक गुण आध्यात्मिक गुणों के साथ जुड़े हुए हैं। पहले परस्पर भेद करके तब उनमें परस्पर समन्वय स्थापित किए बिना विवेक अपना कार्य नहीं कर सकता। ज्यों ही हम परम तत्व कर चिंतन करने लगेंगे, हमें अंतर्दृष्टि के पात्र तथ्य को विचार की परिभाषा में परिणत करना होगा। विशुद्ध सत शून्य रूप से परिणत हो गया और अब हमारे सामने सत तथा शून्य का संयुक्त रूप है। यह संयुक्त रूप ऐसा ही यथार्थ है जैसा कि विचार। यह ठीक है कि उपनिषद हमें उस प्रक्रिया के विषय में कुछ नहीं बताता कि जिससे निरपेक्ष परम तत्व जो शरीरधारी है और निष्क्रिय आत्मा है, क्रियाशील और शरीरधारी प्रभु बन जाता है, जो विश्व की रचना व उसका धारण करता है। बुद्धि के द्वारा तो यह समस्या हल नहीं हो सकती। इस रहस्य का उद्घाटन तभी होता है जबकि हम अंतर्दृष्टि के स्तर पर उठते हैं। निरपेक्ष परमतत्व ब्रह्म का ईश्वर के रूप में परिणत होना माया अर्थक रहस्य है। यह इन अर्थों में माया भी है कि परिणाम संसार इतना यथार्थ नहीं है, जितना कि परब्रह्म स्वयं है।
यदि तर्क के द्वारा हम परब्रह्म के संसार के प्रति संबंध को समझने का प्रयत्न करें तो हम इसे शक्ति का नाम देंगे। निष्क्रिय और निर्गुण परब्रह्म, जो किसी भी पदार्थ से असंबद्ध है, तर्क के द्वारा सक्रिय एवं शरीरधारी ईश्वर के रूप में परिणत हो गया, जिसके अंदर वह शक्ति है जिसका संबंध प्रकृति से है। संसार अंगागी भाव से पुरुषोत्तम के साथ जुड़ा हुआ है। ऊपर पुरुषोत्तम से लेकर नीचे तक सब वस्तुओं में सत और असत का अंश विद्यमान है। निषेध के भाव का परमार्थ तत्व के संबंध में प्रवेश किया गया और परिणमन की प्रक्रिया में एकत्व को हठात अपने आंतरिक रूप को प्रकट करना पड़ता है। कर्म के प्रति स्वाभाविक प्रेरक जो अंदर से उठती है, पुरुषोत्तम के हृदय में अपना स्थान रखती है। मौलिक एकत्व के गर्भ में विश्व की समस्त प्रगति अवस्थित है, जिसके अंदर भूत, वर्तमान और भविष्य तब सर्वोपरि सत में है। कठोपनिषद का यम नचिकेता संवाद, प्रश्नोपनिषद की व्याख्या जैसे तमाम ऐसे प्रसंग उपनिषदों में मिलते हैं जो आत्मा व परमात्मा के विषय पर पर्याप्त प्रकाश पड़ता है। ईश्वर के साथ भी निषेधात्मक तत्व लगा है, जिसे माया कहा जाता है। यद्यपि ईश्वर उसे वश में रखता है। सर्वोपरि ईश्वर अपने क्रियाशील स्वभाव अथवा स्व प्रकृतिम का उपयोग करके जीवों की सृष्टि करता है, जो अपनी अपनी प्रकृति के द्वारा निर्णित मार्ग में स्वयं अपने अपने भाग्य का निर्माण करते हैं। जहां एक और यह सब सर्वोपरि ब्रह्म के द्वारा अपनी अपनी आदिम शक्ति का प्रयोग नश्वर संसार में करके संपन्न होता है, दूसरी ओर एक अन्य पक्ष भी है जिसका संबंध इस सबके साथ नहीं है। वह अशरीरी निरपेक्ष परम तत्व है और अंतःस्थिति इच्छा शक्ति भी है। वह ऐसा कारण है जिसका अन्य कोई कारण नहीं है, स्वयं अचल है, किंतु समस्त विश्व का वह संचालक है। वह प्राणिमान के अंदर है और बाहर भी है, गतिरहित होते हुए भी गतिमान है, सूक्ष्म रूप होने के कारण साक्षात दर्शन के क्षेत्र में नहीं आता, प्रत्येक व्यक्ति के पास भी है फिर भी अप्रमेय दूरी पर है, बहुगुण न होते हुए भी समस्त जीवित प्राणियों में विद्यमान रहता है, अंधकार के अंतस्थल में भी वह प्रकाशों का प्रकाश है, अनंत काल से आलोकित है। सर्वोपरि सत्ता के दो रूपों का वर्णन उपनिषदों में मिलता है, एक उच्च श्रेणी का जिस परा की संज्ञा की दी गई है और दूसरा निम्न श्रेणी का जिस अपरा की संज्ञा दी गई है। ये दोनों विश्व के चेतन और जड़ दो विभिन्न पक्षों की अनुकूलता में है। निम्न श्रेणी की प्रकृति भौतिक एवं कारण से उत्पन्न प्रकृति में कार्य एवं परिवर्तन उत्पन्न करती है। उच्च श्रेणी की प्रकृति पुरुषों अथवा बुद्धि संपन्न आत्माओं को उद्देश्यपूर्ण तथा मूल्यों वाले जगत में जन्म देती है, किंतु दोनों एकमात्र आध्यात्मिक परमात्मा से संबंध रखती है। ईश्वर के लिए दो प्रकृतियां हैं, जड़ अथवा अचेतन और उसके विपरीत अजड़ अर्थात चेतन। प्रथम श्रेणी की अव्यक्त प्रकृति है, दूसरी श्रेणी की श्री अथवा लक्ष्मी है जो पहली श्रेणी की प्रकृति को सहारा देती है।
वे दोनों एकमात्र सर्वोपरि ब्रह्म के स्वरूप का निर्माण करती है। वही दोनों संसार के निर्माण की सामग्री है। यही कारण है कि प्रभु का संसार का आधार कहा जाता है और चेतना को पूर्व प्रकाशित करने वाला प्रकाश कहा जाता है। उपनिषदों के रचयिता इसके प्रकार का वर्णन नहीं करते कि जिसके अनुसार ईश्वर का एक स्वरूप एक अवस्था में तो अपने को चेतनविहीन या जड़ प्रकृति के रूप में अभिव्यक्त करता है और दूसरी अवस्था में चेतन बुद्धि के रूप में, और साथ ही किस प्रकार से ये एक ही आदिम स्रोत की उपज होते हुए संसार की प्रगति में एक दूसरे के विपरीत रहकर कार्य करते हैं। मनुष्य एवं प्रकृति में निवास करते हुए भी सर्वोपरि ब्रह्म दोनों से महान है। अनंत विश्व, अनंत देश और काल से बद्ध उसी ब्रह्म में अवस्थित है, न कि वह ब्रह्म इसमें। ईश्वर की अभिव्यक्ति में परिवर्तन हो सकता है, किंतु उसके अंदर एक अंश है जो आत्मस्वरूप है और प्रतीतिरूप परिवर्तनों की स्थिर पृष्ठभूमि है। नानाविध जीवन इसके स्वरूप में कोई परिवर्तन नहीं ला सकते। जिस प्रकार शक्तिशाली वायु सब जगह गति करती हुई आकाश में स्थिर है, इसी प्रकार सब वस्तुएँ मेरे अंदर स्थिर है। तो भी बिना वायु के गति करने पर भी आकाश ही है। रचना के गुणों के कारण उस प्रभु में कोई उपाधि नहीं आती। यह संसार उसके स्वरूप की अभिव्यक्ति होते हुए भी ईश्वर की आत्मपूर्णता में किसी प्रकार की न्यूनता नहीं लाता। तो भी हम संसार की रचना से भिन्न ईश्वर के स्वरूप का ज्ञान नहीं कर सकते। यदि संज्ञात्मक तत्व को समस्त सास्वस्तु से रिक्त कर लिया जाए और उस सबसे भी रिक्त कर लिया जाए जिससे ज्ञान तथा जीवन का निर्माण होता है, तो ईश्वर आप में अज्ञेय बन सकता है। यह भी सत्य है कि यदि हम इस संसार में ही भटकते रहेंगे तो यथार्थता के दर्शन हमें कभी नहीं हो सकते। ईशोपनिषद में यथार्थ सत्ता को चल और अचल दोनों ही रूपों में कहा गया है। इन दोनों में से किसी एक ही रूप में प्रतिपादन का परिणाम ज्ञान का अभाव अथवा अज्ञान होगा। सर्वोपरि ब्रह्म के व्यक्त और अव्यक्त दो पक्ष है। पहले पक्ष पर बल रहता है जब प्रकृति अपना कार्य करती है एवं जीवन उसका ही एक भाग कहलाता है। परिवर्तन में जगत। उपनिषद में माया की कल्पना का उचित स्थान क्या है, यह जानने के लिए यह भी जानना आवश्यक है कि किन किन अर्थों में माया शब्द का प्रयोग वहां किया गया है और उन सब के विषय में उपनिषद का अपना ठीक अभिप्राय क्या है। एक, यदि सर्वोपरि यथार्थ सत्ता के ऊपर संसार की घटनाओं का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तब उक्त घटनाओं के कारण की व्याख्या एक रहस्यमय समस्या बन जाती है। उपनिषद के रचयिता इस अर्थ में माया शब्द का प्रयोग नहीं करता, भले ही उसके विचारों द्वारा यह उपलक्षित क्यों न होता हो। एक अनादिकाल से चली आई, किंतु अयथार्थ अविद्या संसार की भ्रांति का कारण रहते हुए भी उक्त ग्रंथकार के मन में प्रवेश नहीं पा सकती। दो, कहा गया है कि शरीरधारी ईश्वर सत और असत ब्रह्म की निर्विकारिता को एक परिणमन के विकास, विक्रिया या परिवर्तन को भी अपने अंदर धारण करता है। माया एक ऐसी शक्ति है जिसके द्वारा वह विकारवान प्रकृति को उत्पन्न करता है। यह शक्ति है अथवा ईश्वर की क्रियाशीलता है अथवा आत्मविभूति है, जो आत्मपरिणमन की शक्ति है। इस अर्थ में ईश्वर और माया परस्पर एक दूसरे पर निर्भर है और दोनों ही अनादि है। उपनिषदों में सर्वोपरि ब्रह्म की इस शक्ति को माया कहा गया है।
तीन, चूँकि ईश्वर विश्व की उत्पत्ति में अपने दो तत्वों, प्रकृति और पुरुष चेतना के द्वारा समर्थ होता है, इसलिए उन्हें ईश्वर की माया, निम्न तथा उच्च श्रेणी की, कहा गया है। चार, धीरे धीरे आगे चलकर माया का अर्थ निम्न श्रेणी की प्रकृति हो गया, क्योंकि पुरुष को ऐसा बीज बतलाया गया है, जिसे प्रभु परमेश्वर प्रकृति के गर्भ में प्रवेश करता है और जिससे विश्व की उत्पत्ति होती है। पाँच, चूँकि यह अभिव्यक्ति रूप जगत मरणधर्मा की दृष्टि से यथार्थ को छिपाता है, इसलिए इसे भ्रांतिरूप कहा गया है। यह जगत अपने आप में भ्रांतिरूप नहीं है, यद्यपि इसे केवल प्रकृति का यांत्रिक परिणाम स्वरूप समझकर, जो ईश्वर के साथ असंबद्ध है, हम इसके दैवीय तत्व को साक्षात करने में असफल रहते हैं, यही भ्रांति का मूल बन जाता है। देवीय माया अविद्या माया बन जाती है। यह केवल हम मरणधर्मा मनुष्यों के लिए ही ऐसी है, क्योंकि हम सत्य से दूर है। ईश्वर के लिए जो इसका पूर्ण ज्ञान रखता है और इस पर नियंत्रण रखता है, यह विद्या माया है। मनुष्य के लिए माया विपत्ति और डैक का कारण है, क्योंकि यह एक भ्रांति, आंशिक चेतना का पोषण करती है और उस अवस्था में पूर्ण यथार्थता पर से चेतना को ग्रहण करने की शक्ति का प्रभाव शिथिल हो जाता है। ईश्वर माया के गहन आवरण से ढका हुआ प्रतीत होता है। छह, चूँकि यह जगत का केवल कार्यरूप ही है और इसका कारण है ईश्वर, और चूँकि हर जगह कारण कार्य अपेक्षा अधिक यथार्थ होता है, इसलिए इस जगत को भी ईश्वररूपी कारण से न्यूनतर यथार्थ कहा गया है। जगत की उक्त सापेक्ष यथार्थता की परिणमन की प्रक्रिया के आत्मविरोधी स्वरूप से भी पुष्टि होती है। इस आनुभाविक जगत में विरोधी शक्तियों का एक संघर्ष है और यथार्थ सत्ता सब विरोधी शक्तियों से ऊपर है। इस जगत के परिवर्तन केवल कल्पनारूप है, इस विषय पर कोई संकेत उपनिषद में नहीं पाया जाता है। यहाँ तक कि शंकर का अद्वैतवाद भी जगत के यथार्थ परिवर्तनों को स्वीकार करता है, केवल प्रारंभिक परिवर्तन को अर्थात ब्रह्म से जगत के रूप में परिवर्तन को वह केवल प्रतीतिमात्र अथवा विवर्त समझता है। इस जगत का सर्वोत्तम पुरुषोत्तम से उद्भव यथार्थ है, केवल अंतिम परमरूप के दृष्टिकोण से यह जगत यथार्थ नहीं है, क्योंकि यह सदा ही परस्पर द्वंद्वरत रहता है। उपनिषद इस मत का खंडन करता है कि यह जगत मिथ्या है, इसका कोई निश्चित आधार नहीं है, इसका कोई शासक नहीं है, केवल इच्छा के कारण तत्वों के परस्पर मिलने से यह बन गया है और कुछ नहीं इत्यादि। इसका तात्पर्य यह हुआ कि उपनिषद के अनुसार इस जगत में जो विकास हमें दृष्टिगोचर होता है वह यथार्थ है और ईश्वर उसका अधिष्ठाता है। यह कहना अनुचित होगा कि उपनिषद इस जगत को उसी समय तक यथार्थ मानती है जब तक कि हम इसमें रहते हैं। ऐसा संकेत नहीं है कि यह जगत अनंत व असीम के हृदय का एक कष्ट में स्वप्न मात्र है। उपनिषद के अनुसार इस परिणमन स्वरूप जगत में रहते हुए कालातीत आत्मसत्ता रूपी अमृत्व को प्राप्त किया जा सकता है। हमारे सामने सर्वश्रेष्ठ पुरुषोत्तम का दृष्टांत है जो इस जगत का उपयोग बिना जगत के द्वारा प्राप्त हुए करता है। जब हम माया से ऊपर उठते हैं तो काल, देश व कारण हमसे दूर नहीं हो पाते। जगत सर्वथा विलुप्त नहीं हो जाता, किंतु मात्र अपने आशय में परिवर्तन कर लेता है।
पुरुषोत्तम कोई दूरस्थ चमत्कार का विषय नहीं है जो एक सर्वोपरि अवस्था में हम सबसे दूर हो, बल्कि वह प्रत्येक मनुष्य और पदार्थ के शरीर और हृदय में अवस्थित है। वह परस्पर संबद्ध सब जीवनों का नियंता है। आत्मा और भूत द्रव्य का यह जगत उसके सत्व का परिणाम है। ईश्वर शून्य से जगत का निर्माण नहीं करता, वरन अपने सत्स्वरूप से करता है। प्रलयकाल में समस्त जगत जिसमें जीव भी सम्मिलित है, एक सूक्ष्म अवस्था में उसी दैवीय सत्ता के अंदर विद्यमान रहते हैं। अभिव्यक्त अवस्था में वे एक दूसरे से पृथक रहते हैं तथा अपने आदिस्त्रोत को भूले रहते हैं। यह सब उसका परम योग है। इस जगत की तुलना एक ऐसे वृक्ष से की गई है, जिसकी जड़ें ऊपर की ओर और शाखाएँ नीचे की ओर है। प्रकृति जगत के सामान्य रूप का नाम है। बराबर रहने वाली प्रतिद्वंदिताएँ नाना प्रकार की जीवों का एक दूसरे को खा जाना, विकसित होना, परस्पर भेदभाव करना, संगठन करना और भौतिक पदार्थों में जान डालना, ये सब कार्य प्रकृति के है। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार, ये आठ विभाग मेरी प्रकृति के हैं। यह ईश्वर का निम्न श्रेणी का रूप है और जो रूप इन सबको शक्ति देता है तथा जगत को धारण करता है, वह उसका उच्चतर रूप है। रामानुज लिखते हैं, प्रकृति अथवा जड़ विश्व का भौतिक स्वरूप सुख प्राप्ति का विषय है और वह जो इससे भिन्न है, जो कि जड़ और सुख प्राप्ति का विषय है, जीवन का तत्व जीव है और यह एक अन्य व्यवस्था का है। यह निम्न श्रेणी का सुख भोगने वाला और बुद्धि संपन्न आत्माओं के रूप में है। जीवात्मा मनुष्य माया के अधीन है और बाहर प्रतीतियों में खोए रहते हैं। इस जगत में मनुष्य अपनी अपूर्णता के कारण जन्म लेता है। जब तक हम सत्य का साक्षात नहीं करेंगे, जीवन मरण के चक्र में घूमते रहना अनिवार्य है। जब हम माया से ऊपर उठेंगे और अपने यथार्थ पद को पहचानेंगे, तभी हम इस पृथकत्व से छुटकारा पा सकेंगे। जीवात्मा कोई भी आकृति क्यों न धारण करे, उसे उससे ऊपर ही उठना होगा। जीवात्मा सदा ही रूप बदलता है। किसी भी शांत या सीमित रूप में उसके अनंत स्वरूप की पूर्णतया अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। यह बराबर अपने शांत रूप से ऊपर ही ऊपर उठता है, जब तक कि उसका यह परिणमन अपने लक्ष्य तक नहीं पहुँच जाता, अर्थात सत रूप में नहीं आ जाता और शांत अनंत में जाकर विलीन नहीं हो जाता। शांत संसार की प्रगति का अंत नहीं है। यह प्रगति अनंत की पूर्णता का साक्षात्कार है जो सदा बढ़ते हुए इच्छित विषय के क्रमशः समीन और समीपतर पहुँचता है। परिणाम यह निकला कि परिणमन तथा प्रकृति के संबंधों के ऊपर आश्रित भेद केवल क्षणिक और अस्थायी है। जब तक उपनिषद का विचार पुरुषोत्तम के स्तर पर रहता है, वह पुरुषों की नित्यता एवं अनेकता को स्वीकार करता है। ऐसी अवस्था में सभी जीव शरीरधारी पुरुषोत्तम के केवल अंशमात्र है। परम सत्य की दृष्टि से उनका व्यक्तित्व विषय या प्रेमरूपी तत्व के ऊपर निर्भर करता है।
इस भौतिक जगत में भी ऐसे कर्म जो पृथक व्यक्तित्व का संकेत करते हैं, अमर एवं निष्क्रिय आत्मा के कारण नहीं है, किंतु प्रकृति के शक्तियों से ही उनकी उत्पत्ति होती है। प्रकृति के गुण प्रत्येक मनुष्य को कुछ न कुछ कर्म करने के लिए बाधित करते हैं। यदि पुरुष सनातन, शाश्वत या नित्य है तो यह सोचना कोई भ्रांति न होगी कि वे कर्ता भी है और एक दूसरे से भिन्न है। उपनिषद के अनुसार कर्म सब प्रकृति के गुणों के कारण निष्पन्न होते हैं, किंतु मनुष्य की आत्मा अहंकार से विमूढ़ होकर यह समझने लगती है कि करने वाला मैं हूँ। गुण तो गुणों के अंदर विद्यमान है। व्यक्तित्व की मिथ्या भावना पदार्थ रूपी ज्ञेय वस्तु की परिभ्रांति के कारण ही उत्पन्न होती है। तब यह स्पष्ट है कि भेद का आधार अनात्म अर्थात जड़ प्रकृति है, जबकि आत्मा सब में अर्थात कुत्ते में और कुत्ते को खा जाने वाले चांडाल दोनों में एक समान है। इन सब वाक्यों को बलपूर्वक अपने अद्वैत को सिद्ध करने के लिए प्रयोग में लाना शंकर के लिए बहुत आसान हो जाता है। वे कहते हैं कि और आत्मा के अंदर ऐसे कोई भेद नहीं, जिन्हें अंत्य विशेष या परम रूप में तात्विक भेद कहा जा सके, क्योंकि शरीरों के नानात्व के रहने पर भी आत्माओं के अंदर इस प्रकार के भेदों को सिद्ध करने वाली कोई साक्षी उपलब्ध नहीं होती, इसलिए ब्रह्म समांग अथवा स्वरूप एवं एकमात्र है। व्यक्ति भेद के प्रकट लक्षणों के कारण हमें यह धारणा न बना लेनी चाहिए कि इस जगत में पृथकत्व अथवा भिन्नता है, क्योंकि मनुष्यों में भिन्नता केवल भिन्न भिन्न भौतिक शरीरों के कारण ही है। इसी प्रकार यह भी तर्क दिया जा सकता है कि गुणों से बद्ध मनुष्य जीवात्मा है और जब गुणों से वह स्वतंत्र हो जाता है तो वही परमात्मा अथवा सर्वोपरि आत्मा के तादात्म्य की घोषणा करते हैं। रामानुज ने अन्य प्रकार से की है। उदाहरण के लिए, ब्रह्म के सर्वत्र हाथ और पैर है और उसी ने सबको अपने अंदर लपेट रखा है। इसका आशय रामानुज के मत में यह है कि आत्मा को जो विशुद्ध स्वरूप है वह शरीर और ऐसे ही अन्यान्य पदार्थों के साथ संबंध विरहित होने पर सब वस्तुओं में व्याप्त रहता है। इसी संदर्भ में मुंडकोपनिषद कहता है कि प्रत्येक के अंदर जो पुरुष है वह साक्षी, आदेश देने वाला, धारण करने वाला एवं सुख का उपभोक्ता है, वह महान प्रभु और सर्वोपरि आत्मा है। किसी एक प्रासंगिक एक वचन अथवा बहुवचन के प्रयोग मात्र से हम आत्मा के परमस्वरूप के विषय में कोई अनुमान नहीं कर सके। जब उसके सांसारिक या आनुभाविक पक्ष पर बल होता है तो बहुवचन का प्रयोग मिलता है। ऐसा कोई काल नहीं था जबकि ईश्वर नहीं था, अथक जीव नहीं थे अथवा प्रणवाओं के ये शासक नहीं अथवा हम सब में से कोई भी इसके पश्चात न रहेगा। रामानुज कहते हैं कि भगवान स्वयं प्रकट करता है कि आत्मा का भगवान से भेद एवं अन्य आत्माओं से भी भेद उच्चतम यथार्थता है। दूसरी ओर शंकर बलपूर्वक कहते हैं कि आत्मा के ही रूप में हम त्रिकाल अर्थात भूत, वर्तमान और भविष्य में सनातन या शाश्वत भिन्न भिन्न है। इसी संदर्भ में मांडुक्योपनिषद में अद्वैत प्रकरण के श्लोक दस, बारह, तेरह में कहा है कि देहादि समस्त संघात स्वप्न के समान आत्मा की माया से ही रचे हुए हैं।
उनके अपेक्षाकृत उत्कर्ष अथवा सबकी समानता में कोई हेतु नहीं है। लोक में जिस प्रकार पृथ्वी और उदर में एक ही आकाश प्रकाशित हो रहा है, उसी प्रकार मधु ब्राह्मण में आध्यात्म और अधिदैवत जड़ दोनों स्थानों में एक ही ब्रह्म निरूपित किया गया है, क्योंकि जीव और आत्मा के अभेद रूप से एकत्व की प्रशंसा की गई है और उनके नानात्व की निंदा की गई है, इसलिए वही, यानी उनकी एकता ही ठीक है। उपनिषद की ज्ञान मीमांसा। विद्यालय का पाठ्यक्रम निर्धारित करते समय ज्ञान मीमांसा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हमें प्रभावित करती है। विषयों के चयन में, पाठ्यवस्तु के संकलन में तथा पाठ्यपुस्तकों के निर्माण में यह दार्शनिक धारणा हमें प्रभावित करती है कि छात्रों का किस प्रकार का ज्ञान वैध होगा, कौन सी शिक्षण विधि अपनाई जाए जिससे ज्ञान की प्राप्ति सहजता व सरलता से हो सके। ज्ञान मीमांसा में मुख्यतः छह समस्याओं पर ध्यान दिया जाता है। एक, ज्ञान का स्वरूप क्या है? दो, ज्ञान के स्रोत क्या हैं? तीन, क्या यथार्थ ज्ञान संभव है? चार, कितने प्रकार का ज्ञान उपलब्ध है? पाँच, ज्ञान प्राप्त करने के कौन से उपकरण प्रयोग में आते हैं? छह, सत्यता के परीक्षण संबंधी सिद्धांत क्या है? ये सभी समस्याएं शिक्षा के क्षेत्र में भी मिलती है और उनके समाधान से ही शिक्षा अपना वास्तविक स्वरूप प्राप्त करती है। उपर्युक्त समस्याओं के विकल्प निम्नवत प्रकाश में आते हैं। एक, ज्ञान के स्वरूप निम्नवत माने जाते हैं। सत्यता, सत्यता में विश्वास, सत्यता के लिए प्रमाण। दो, ज्ञान के चार स्रोत माने गए हैं। इंद्रिय आनुभाविक, इसमें ज्ञानेंद्रियों के द्वारा बाहर वस्तु का प्रत्यक्षीकरण किया जाता है, जिससे उत्तेजना उत्पन्न होती है जो संवेदना को जन्म देती है और प्रत्यय का ज्ञान प्राप्त होता है। साक्ष्य दूसरों के अनुभव तथा निरीक्षण पर आधारित ज्ञान की मान्यता। तर्क बुद्धि तथा अंतःप्रज्ञा। तीन, यथार्थ ज्ञान की संभावनाओं के चार दृष्टिकोण हैं। अज्ञेयवाद चरम सीमा तक नकारात्मक दृष्टिकोण, संशयवाद ज्ञान प्राप्त करने के संबंध में प्रश्न चिन्ह, ज्ञान की अभिपुष्टि और प्रयोगवाद। चार, ज्ञान को मुख्यतः तीन प्रकार का माना गया है, होता है तथा प्रयोगमूलक ज्ञान और प्रागुणाभाविक ज्ञान। आगमनात्मक ज्ञान, जो ज्ञान अनुभव से प्राप्त। पाँच, ज्ञान प्राप्ति के उपकरण निम्नवत है। इंद्रियानुभाविक, अंतःप्रज्ञा तथा दैवीय ज्ञान। दर्शन का मूल प्रश्न ज्ञान से संबंधित है। दार्शनिक इन प्रश्नों के समाधान की खोज करता है कि ज्ञान की वास्तविक प्रकृति क्या है, वैध तथा अवैध ज्ञान में क्या अंतर है, ज्ञान प्राप्ति के साधन क्या है, आदि ऐसे प्रश्नों के उत्तर ज्ञान मीमांसा से प्राप्त होते हैं। मूलतः ज्ञान मीमांसा भी तत्व मीमांसा से संलग्न होती है। ज्ञान मीमांसा का अर्थ किसी ज्ञान या अनुभव की विवेचना करना है। इसका अंग्रेजी रूपांतर एपिस्टेमोलॉजी होता है, जो ग्रीक भाषा के शब्द E P I S T I E M E से बना है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान अथवा जानना। दर्शन की इस शाखा में ज्ञान की उत्पत्ति, उसकी संरचना और प्रकृति, विधि, वैधता, सीमाओं के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है।
एक तार्किक मस्तिष्क आंशिक रूप से संतुष्ट न रहकर वस्तुओं की संपूर्णता को ग्रहण करने का प्रयत्न करता है और जब तक वह सत्य को नहीं प्राप्त कर लेता तब तक चुप नहीं बैठता। इससे उस अमिट श्रद्धा को प्रोत्साहन मिलता है जिसका अंतिम लक्ष्य परम सत्य को प्राप्त करना है। उपनिषद दो प्रकार के ज्ञान का प्रतिपादन करते हैं, एक वह जो बुद्धि के द्वारा बाहर जगत के अस्तित्व को समझने का प्रयत्न करता है और दूसरा वह जो अंतर्दृष्टि के बल से इन भासमान घटनाओं की श्रृंखला की पृष्ठभूमि में जो परमतत्व है उसे ग्रहण करता है। मनुष्य की आत्मा जब तार्किक बुद्धि के अधीन रहती है तो अपने को प्रकृति के अंदर खो बैठने की प्रवृत्ति होती है और उसी की गतिविधि के साथ अपना तादात्म्य समझने लगती है। इस जीवन के तथ्य को अर्थात उसके उद्भव एवं यथार्थता के ज्ञान को ग्रहण करने के लिए इस मिथ्या ज्ञान के पास से अपने को मुक्त करना आवश्यक है। जीवन के विवरणों को बुद्धि के द्वारा जानने का नाम विज्ञान है और यह साधारण ज्ञान से भिन्न है अथवा समस्त जीवन के सामान्य आधार का संपूर्ण ज्ञान है। ये दोनों एक ही पुरुषार्थ के दो भिन्न पक्ष है। समस्त ज्ञान ईश्वर का ज्ञान है। विज्ञान और दर्शन दोनों ही अनादि अनंत आत्मा के अंदर वस्तुओं के एकत्व रूपी सत्य को पहचानने का प्रयत्न करते हैं। कहा जाता है कि विज्ञान विषयक ज्ञान रजोगुण प्रधान है एवं आध्यात्मिक ज्ञान सत्व गुण प्रधान है। यदि हम भौतिक विज्ञान के आंशिक तथ्यों को भूल से आत्मा संबंधी पूर्ण तथ्य समझ ले तो हमें निम्न श्रेणी का ज्ञान प्राप्त होता है, जिसमें निम्नतम श्रेणी के तमोगुण का प्राधान्य रहता है। जब तक हम भौतिक ज्ञान के स्तर पर रहते हैं, आत्मविषयक तथ्य केवल कल्पना मात्र रहता है। अंतर्हित परिणमन सत्वस्वरूप को आवृत कर लेता है। विज्ञान उस अंधकार को दूर कर देता है जो मन के ऊपर एक प्रकार का बोझ है और अपने भौतिक जगत की अपूर्णता को प्रदर्शित करता है और अपने से सुदूर जो सत्ता है, उसे प्राप्त करने के लिए तैयार करता है। यह हमारे अंदर नम्रता को भी अनुप्रमाणित करता है, क्योंकि इसके द्वारा हम सब कुछ नहीं जान सकते। हम अतीत की विस्मृति और भविष्य की अनिश्चितता के मध्य फंसे हुए हैं। विज्ञान इस बात को स्वीकार करता है कि पदार्थों के आदि कारणों से परिचित होने की काल्पनिक इच्छा करना और मनुष्य जाति का अंत क्या है इस विषय पर कल्पना करना एक निरर्थक प्रयास है। यदि हमें परम सत्य तक पहुंचना है तो भौतिक विज्ञान के स्थान में दूसरे ही साधन का आश्रय लेना होगा। उपनिषद की सम्मति में परिप्रश्न अथवा अनुसंधान के साथ साथ सेवा का भी मेल होना आवश्यक है। अंतर्दृष्टि की शक्ति के विकास के लिए हमें मन को दूसरी दिशा में घुमाने की आवश्यकता है, अर्थात आत्मा के दृष्टिकोण में परिवर्तन होना आवश्यक है। शिष्य ने अपने को साधारण दृष्टि के द्वारा सत्य के दर्शन में असमर्थ पाया और इसलिए ऋषि से आध्यात्मिक ज्ञान के लिए दिव्य दृष्टि की याचना की। विश्वरूप अंतर्दृष्टि संबंधी अनुभव का कवि द्वारा अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है, जिसमें कि ईश्वर के अंदर रमण करने वाला व्यक्ति सब पदार्थों का उसके अंदर दर्शन करता है। उपनिषद का मत है कि इस प्रकार की आध्यात्मिक दृष्टि को प्राप्त करने के लिए मनुष्य को अपने अंतर्निहित होने का ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। केवल बुद्धि के दोष से ही नहीं, किंतु स्वार्थ की लालसा से भी सत्य हमारी दृष्टि से ओझल रहता है।
अज्ञान भ्रम नहीं है, अपितु आध्यात्मिक अंधापन है। इसे दूर करने के लिए हमें शरीर और इंद्रियों के मल को हटाकर आत्मा को निर्मल करना चाहिए एवं आध्यात्मिक दृष्टि को प्रज्वलित करना चाहिए, जो समस्त पदार्थों को एक नए दृष्टिकोण से देखती है। वासना की अग्नि और इच्छा की अशांति का दमन करना आवश्यक है। चंचल और अस्थायी मन को एक प्रशांत जलाशय की भांति स्थिर रखना चाहिए, जिससे कि उसके अंदर ज्ञान ऊपर से ठीक ठीक प्रतिबिंबित हो सके। बुद्धि अथवा सत और असत में विवेक करने वाली शक्ति को प्रशिक्षित करना आवश्यक है। यह शक्ति किस दिशा में कार्य करती है, यह हमारे पूर्व के संस्कारों पर निर्भर करता है। हमें इसे इस प्रकार से प्रशिक्षित करना है कि इसकी विश्व की धार्मिक दृष्टिकोण के साथ सहमति हो जाए। मुंडक उपनिषद में ओंकार रूप से ब्रह्म चिंतन विधि का विस्तृत वर्णन दिया गया है तथा इन उपनिषदों में योग प्रणाली का अंगीकार किया है, वह मानसिक प्रशिक्षण के साधन के रूप में ही स्वीकार किया है। योग साधना हमें ऐसे निर्देश देता है जिनके द्वारा हम अपने को अपने परिवर्तनशील व्यक्तित्व से ऊपर उठकर असाधारण प्रवृत्ति में ला सकते हैं, जहां ऐसी कुंजी रहती है जो संबंधों रूपी समस्त नाटक का सूत्र है। योग साधना के अनिवार्य उपाय ये हैं। एक, मन, शरीर एवं इंद्रियों को पवित्र करना, जिससे कि दैवीय शक्ति का उनके अंदर संचार हो सके। दो, एकाग्रता अर्थात इंद्रियों की ओर दौड़ने वाले विशृंखल विचारों की चेतना से मन को हटाकर उसे सर्वोपरि ब्रह्म में स्थित करना। तीन, यथार्थ सत्ता तक पहुंचने के पश्चात उसके साथ तादात्म्य स्थापित करना। उपनिषद हमारे सामने कुछ ऐसे सामान्य सिद्धांत प्रस्तुत करती है जिन्हें सब श्रेणी के विचारक स्वीकार कर सकते हैं। मानव को श्रद्धा रखने एवं विद्रोहात्मक मनोवृत्तियों का दमन करने का आदेश दिया गया है और ईश्वर के विचार को दृढ़ता के साथ धारण करने का आदेश है। आध्यात्मिक दर्शन के लिए मौन एवं शांति का वातावरण आवश्यक है। मौन अवस्था में जो मन को वश में करने से ही संभव है, हम आत्मा के शब्द को सुन सकते हैं। यथार्थ लोग वह है जो हमें आध्यात्मिक निष्पक्षता अर्थात समत्व प्राप्त करा सकें। योग ऐसे डेक से मुक्त अवस्था का नाम है जिसमें एक ऊपर से छाए हुए स्थान में रखे हुए दीपक की भांति मन प्रकंपित नहीं होता। जिस अवस्था में आत्मा के द्वारा आत्मा का प्रत्यक्ष कर लेने पर मनुष्य के अंदर संतुष्टि की अनुभूति होती है, जहां मनुष्य को ऐसे परम आनंद का अनुभव होता है जो केवल बुद्धि द्वारा ही ग्रहण करने का विषय है, किंतु इंद्रियों की पहुंच से सदा बाहर है और पाहों पर आसीन होकर मनुष्य फिर सत्य मार्ग से भ्रष्ट नहीं होता, जहां अन्य किसी प्रकार का लाभ उससे अधिक महत्व का नहीं है और जिस अवस्था में अवस्थित हो जाने पर मनुष्य बड़े कष्ट से भी विचलित नहीं होता। आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए सबको योग के अभ्यास की आवश्यकता नहीं है। मधुसूदन सरस्वती ने एक श्लोक उद्धत किया है कि मन के अहंकार आदि का दमन करने के लिए योग और ज्ञान दो ही साधन है। योगचित की वृत्तियों के विरोध का और ज्ञान सम्यक अन्वेषण का नाम है। कुछ श्रेणी के व्यक्तियों के लिए योग संभव नहीं है और इसी प्रकार कुछ श्रेणी के व्यक्तियों के लिए ज्ञान संभव नहीं है। आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि में कर्म तथा उपासना सहायक हो सकते हैं।
कुछ अवस्थाओं में आध्यात्मिक प्रशिक्षण के लिए योग की उपयोगिता को स्वीकार करते समय उपनिषद इसके भयावह परिणामों से भी अनभिज्ञ नहीं है। उपवास और इसी प्रकार के अन्य उपायों से हम केवल अपनी इंद्रियों की शक्ति को ही क्षीण करते हैं, जबकि इंद्रियों की विषयोपयोग की लालसा वैसी ही बनी रहती है। इसलिए जिसकी आवश्यकता है वह है इंद्रियों को वश में रखना और भौतिक पदार्थों के आकर्षण के प्रति उपेक्षा का भाव रखना। यह केवल ज्ञान के उदय से ही संभव है। आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि जो स्वरूप में साक्षात्कार कराने में अधिक समर्थ है, ऐसा निश्चयात्मक ज्ञान नहीं देती, जिसकी समालोचना न हो सके। इसे वैज्ञानिक निर्णय का समर्थन प्राप्त है। इस ज्ञान का कठोर तपस्या और रजोवृत्ति के साथ संयोग है और यह एक ऐसा पूर्ण अनुभव है जो हमें प्राप्त होना संभव हो सकता है, जिसमें मन को किसी प्रकार की दुविधा न रहकर आत्मा की सच्ची शांति तथा निशांति का सुखोपभोग प्राप्त हो सकता है। जहाँ एक बार ज्ञान संबंधी अनुभव प्राप्त हो गया तो चेतन के इतर पक्ष भी यथा भावना और इच्छा अपने आप को प्रकट करने लगते हैं। ईश्वर का दर्शन आध्यात्मिक प्रकाश में तथा सुख के वातावरण में प्राप्त होता है। संपूर्ण जीवन की महत्वाकांक्षा एक प्रकार से अनंत का दर्शन आध्यात्मिक प्रकाश में तथा सुख के वातावरण में प्राप्त होता है। संपूर्ण जीवन की महत्वाकांक्षा एक प्रकार से अनंत की निरंतर आराधना बन जाती है। ज्ञाता भी एक भक्त है और उन सब में सर्वश्रेष्ठ है। जो मुझे जानता है, मेरी पूजा करता है, सत्य का ज्ञान अपने हृदय को सर्वोपरि ब्रह्म के प्रति ऊँचा उठाना, उसे स्पर्श करना और उसकी अर्चना करना है। इसका एक क्रियात्मक प्रभाव भी है। जितने ही अधिक प्रगाढ़ रूप में हमें अपने स्वरूप का ज्ञान होगा, उतनी ही अधिक गहराई के साथ हम औरों की यथार्थ आवश्यकताओं को जान सकेंगे। कल्याणकारी कर्म केवल ज्ञान का मूल सिद्धांत ही नहीं, अपितु नेटलशिप की प्रसिद्ध परिभाषा में चरित्र का ध्रुव नक्षत्र बन जाता है। हमारे सामने बुद्ध का उदाहरण है जो सबसे बड़ा ज्ञानी तथा धर्मात्मा था। मनुष्य मात्र के प्रति उनके प्रेम ने उन्हें निरंतर चालीस वर्षों तक मनुष्य मात्र का शासक बनाकर रखा। कभी कभी ऐसा तर्क उपस्थित किया जाता है कि ज्ञान अथवा बुद्धि का नैतिकता के प्रति उपेक्षा का भाव रहता है। यह कहा जाता है कि बुद्धि चरित्र का अनिवार्य अंश नहीं है। बुद्धि के द्वारा हम केवल निर्णय संबंधी भूलें ही करते हैं, जो नैतिकता की दृष्टि से अनुचित कहलाएगी। बुद्धि स्वयं में न अच्छी है, न बुरी है, क्योंकि इसका प्रयोग सदाचारमय जीवन की उन्नति तथा विनाश दोनों ही कार्यों में किया जा सकता है। हमारे विश्लेषणात्मक ज्ञान की प्राप्ति के संबंध में यह सब सही हो सकता है। ज्ञान अर्थात उपनिषद से प्राप्त ज्ञान हमें एकपक्षीय मतों एवं संकुचित दृष्टिकोण से हटाकर सर्वग्राही सत्य की ओर ले जाता है, जहाँ हमें यह अनुभव होता है कि मनुष्यों के अंदर परस्पर के मतभेद परम रूप में कोई अस्तित्व नहीं रखते और ऐसा कोई भी आचरण जिसका आधार मिथ्या भेद के ऊपर है, धार्मिक कहा जा सकता है। हम देखते हैं कि मनुष्यों के जीवन का मूल एक ही है और एक स्वयं सिद्ध अनादि अनंत आत्मा सब मनुष्यों के जीवन में जीवित रूप में समान शक्ति के साथ कार्य कर रही है। इस सत्य का साक्षात्कार हो जाने पर इंद्रियाँ एवं जीवात्मा दोनों ही अपनी शक्ति से वंचित हो जाते हैं।
उपनिषद की आचार मीमांसा। दैवीय सेवा अर्थात कर्म के द्वारा ही हम सर्वोच्च सत्ता तक पहुँच सकते हैं, जिससे अमूर्त भी मूर्त रूप धारण करता है। वह भी कर्म ही है। कर्म को अनादि कहा गया है और जगत का कार्य ठीक किस प्रकार से होता है, समझना कठिन होता है। सृष्टि के अंत में समस्त जगत का सूक्ष्म कर्मरूपी बीज की अवस्था में विद्यमान रहता है और अगली सृष्टि में अंकुर के रूप में प्रस्फुटित होने के उद्धृत रहता है। चूँकि संसार की प्रक्रिया भगवान के ऊपर निर्भर है, हम कर्म का आधिपत्य भी कह सकते हैं। हमें कोई न कोई धर्म करना ही है, किंतु हमें यह देख लेना आवश्यक है कि हमारा आचरण धर्म का हित संपादन करने वाला हो, जिसका परिणाम आध्यात्मिक शांति और संतोष की प्राप्ति है। कर्म मार्ग आचरण का वह मार्ग है जिसके द्वारा सेवा के लिए उत्सुक व्यक्ति अपने लक्ष्य तक पहुँच सकता है। उपनिषद के समय में सदाचार के संबंध में अनेक प्रकार के मत प्रचलित थे, यथा कर्मकांड तथा क्रियाकलाप संबंधी अनुष्ठान से संबंध रखने वाली वैदिक कल्पना, सत्य के अन्वेषण का उपनिषदों का सिद्धांत, बौद्ध धर्म का विचार अर्थात समस्त कर्मों का त्याग और ईश्वर पूजा का आस्तिक विचार। उपनिषदों ने इन सबको एकत्र करके एक संगतिपूर्ण पद्धति में आबद्ध करने का प्रयत्न किया है। उपनिषदों के सार स्वरूप यह प्राप्त होता है कि कर्म ही के द्वारा हमारा समस्त संसार के साथ संबंध स्थिर होता है। नैतिकता की समस्या केवल मानवीय जगत से ही संबंध रखती है। जगत के समस्त पदार्थों में केवल मनुष्य की ही आत्मा ऐसी है जो अपनी ज़िम्मेदारी का विचार रखती है। मनुष्य की महत्वाकांक्षा आध्यात्मिक सुख की प्राप्ति के लिए होती है, किंतु वह जगत के भौतिक तत्वों से इसे प्राप्त नहीं कर सकता। जिन सुखों की प्राप्ति के लिए वह प्रयत्न करता है, वे विभिन्न प्रकार हैं। भ्रांत मन एवं मिथ्या प्रकार की इच्छाओं से जिस सुख की प्राप्ति होती है, उसमें तो अधिकतर तमाशा ही रहता है और इंद्रियों से जो सुख प्राप्त होता है, उसमें रजोगुण अधिक रहता है और आत्मज्ञान का जो सुख है उसमें सत्वगुण का भाव अधिकांश में रहता है। सबसे उन्नत कोटि का संतोष तभी हो सकता है जब मनुष्य अपने को एक स्वतंत्र कर्ता समझना छोड़कर यह अनुभव करने लगता है कि ईश्वर अपनी अनंत कृपा से जगत का मार्गदर्शन करता है। मनुष्य की अंतरात्मा को यह देखकर परम संतोष होता है कि इस जगत में भी आत्मा का निवास है। सत्कर्म वह है जो मनुष्य को मोक्ष प्राप्त कराने और आत्मा को पूर्णता प्राप्त कराने में सहायक होता है, जिससे हमारा ईश्वर, मनुष्य और प्रकृति के साथ यथार्थ ऐक्य अभिव्यक्त हो सके, वही शुद्ध आचरण है और अशुद्ध आचरण वह है जो यथार्थता के इस अनिवार्य संगठन के संपादन में असमर्थ हो। विश्व का एकत्व आधारभूत सिद्धांत है, जिससे पूर्णता की ओर प्रगति हो सके, वही पुण्य है और जिसकी संगति इसके साथ न बैठे वह पाप है। बौद्ध धर्म और उपनिषद के मध्य यही तात्विक भेद है। यथार्थ आदर्श है लोकसंग्रह अथवा जगत की एकरूपता रूपी संगठनों पूर्ण पुरुष की आत्मा जगत में कार्य कर रही है। पुण्यात्मा व्यक्ति को इसके साथ सहयोग करना चाहिए और संसार मात्र के कल्याण को अपना लक्ष्य बनाना चाहिए। गीता वैयक्तिक दावों का खंडन करती है। समाज में जो सर्वश्रेष्ठ मनुष्य है, उनके ऊपर सबसे अधिक कर्तव्य का भार है।
शांत जीवों के उद्योग यह उपलक्षित करते हैं कि पाप पर विजय पाना है। पाप और अन्याय के विरुद्ध युद्ध करने से हम नहीं बच सकते। इंद्रिय निग्रह धर्मात्मा पुरुष का विशेष लक्षण बन जाता है। वासना हमारे धार्मिक स्वरूप की स्वतंत्रता का अपहरण कर लेती है। इसके कारण विवेक शक्ति चेतना शून्य हो जाती है और तर्क शक्ति पर भी प्रतिबंध लग जाता है। मन की अनियंत्रित प्रेरणाओं को उद्दान रूप में खुला छोड़ देने से शरीर के अंदर निवास करने वाली आत्मा दास बन जाती है। उपनिषद हमें अनासक्ति के भाव को विकसित करने तथा कर्मफल के प्रति उपेक्षा का भाव रखने एवं योग की भावना अथवा निष्पक्षता को विकसित करने का आदर्श करती है। सच्चा त्याग इसी में है। अज्ञान के कारण जो कर्म को छोड़ना है वह तमोगुण युक्त त्याग है। परिणामों के भय से, जैसे शारीरिक कष्ट के भय से कर्मों को छोड़ना भी त्याग है, किंतु यह त्याग रजोगुण युक्त त्याग है, किंतु अनासक्ति की भावना से और परिणामों के भय से सर्वथा रहित सबसे उत्तम रूप कर्म का है, क्योंकि इसमें सात्विक गुण का प्राचुर्य है। उपनिषदों में अनुशासन के तीन तत्व माने गए हैं। एक, प्रथम तत्व, ज्ञान प्राप्ति की उत्कंठ अभिलाषा। जब तक शिक्षार्थी के अंदर ज्ञान प्राप्ति की प्रेरणा उत्पन्न हो, तब तक अध्ययन में रुचि नहीं हो सकती और यदि अध्ययन में रुचि नहीं होती तो अनुशासन का पालन कठिन हो जाता है। दो, सीखने की अभिप्रेरणा के पश्चात अधिगमकर्ता के आत्म संप्रत्यय का विकास करना आवश्यक है। छात्र क्या बनना चाहता है, इसकी स्पष्ट संकल्पना छात्र के मन में होना आवश्यक है। तीन, आत्म संप्रत्यय के पश्चात आत्मसंयम आ सकता है। समाज तथा धर्म द्वारा मान्य नैतिक सिद्धांतों का परिपालन इसके अंतर्गत आ जाता है। जब यह शंका उत्पन्न हो कि कौन सा व्यवहार उचित है और कौन सा अनुचित, ऐसी परिस्थिति में समाज के गणमान्य व्यक्ति जैसा आचरण करे वैसा आचरण करना आचार के अंतर्गत आता है। कभी कभी प्रभाववश अथवा इंद्रियों के मोह में फंसकर शिक्षार्थी के आचरण में विच्युति तथा स्खलन भी आ सकता है, जिसे अनुशासन अंग कहा जाता है। उपनिषदकार शिक्षक से यह अपेक्षा करता है कि वह शिक्षार्थी के आचरण पर दृष्टि रखे तथा उसे कुमार्ग से बचाए। शिक्षक द्वारा दिए जाने वाले दंड से भत्सना, अप्रसन्नता, अस्वीकृति, आदेश आदि आ सकते हैं, जिनका प्रयोग यदा कदा हो सकता है। इसके अलावा अध्ययन काल में वृद्धि अथवा निष्कासन का प्रयोग भी हो सकता है, परंतु आपत्ति काल में हो। उपनिषद के शिक्षा दर्शन में शिक्षक शिक्षार्थी। कठोपनिषद के प्रारंभ में शिक्षक शिक्षार्थी संबंध के संदर्भ में वर्णित इस श्लोक पर पर्याप्त प्रकाश डाला गया है। ओम सह नाववतु सह नो भुनक्तु सह वीर्य करवावहै तेजस्वी नावधीतमस्तु। ओम शांति शांति शांति। उपर्युक्त श्लोक की विस्तृत व्याख्या डॉक्टर शून्य लक्ष्मीलाल के शून्य ओड ने अपनी पुस्तक में दिया है, जो निम्नवत है।
सहनावतु साथ साथ एक दूसरे की रक्षा करें, अर्थात शिक्षक एवं शिक्षार्थी दोनों ही एक दूसरे के नैतिक विकास में सहायक होते हैं तथा संभावित पतन से एक दूसरे की रक्षा की जाती है। सहनौभुनकतु साथ साथ उपभोग करें, अर्थात ज्ञानार्जन से उपलब्ध सिद्धियों का उपभोग शिक्षक व छात्र मिलजुल कर करे। अभिप्रेतार्थ यह भी निकलता है कि ज्ञान की वृद्धि भी साथ साथ होती है। सहवीर्य करवावहे एक दूसरे के शौर्य की वृद्धि करें। तेजस्विनावधीतमस्तु अध्ययन के फलस्वरूप हम तेजस्वी बने। माद्वेषावह एक दूसरे की उन्नति से ईर्ष्या न करें। अर्थात इस संदर्भ में यह अभिप्रेतार्थ निकलता है कि शिक्षक व शिक्षार्थी दोनों के मध्य शिक्षण के दौरान उच्च कोटि की द्वितरफा अंतःक्रिया अत्यंत आवश्यक है। युवा जीवन तो झरने का वेग है, पुष्प की सुगंध है, आकाश की ऊंचाई है, सागर का विस्तार है और समाज का एक ऐसा क्षितिज है जो तब तक आगे ही चलता जाता है जब तक कि मुसाफिर के पैरों में चलने की ताकत बनी रहती है। उद्धरण चिन्ह। श्री महावीर अधिकारी का उपर्युक्त मत शिक्षा जगत के समक्ष एक चुनौती प्रस्तुत करता है। राष्ट्रीय शक्ति क्षतिग्रस्त न हो, इस संभावना को रोकने की दृष्टि से इस चुनौती को स्वीकार करना आवश्यक ही नहीं, अपरिहार्य कर्तव्य बन जाता है। इस कर्तव्य निर्वाह का दायित्व शिक्षा के प्रमुख घटक अध्यापक पर निर्भर करता है। आपेक्षिक महत्ता की दृष्टि से अभिभावकों की अपेक्षा शिक्षक को उच्च पद पर आसीन किया गया है। पुनः मानव जीवन में ज्ञान सर्वोत्तम निधि है तथा दार्शनिक दृष्टि से अज्ञान समस्त दुखों का मूल है। इसलिए विद्यादान को महादान के रूप में स्वीकार किया गया है, ताकि विद्यार्थी अज्ञान के अंधकार से प्रकाश के आलोक में पदार्पण कर तमसो मा ज्योतिर्गमय की सार्थकता को चरितार्थ कर सके। विजयानंद त्रिपाठी इस आशय से गुरु शब्द की शाब्दिक परिभाषा प्रदान करते हैं। गु का अर्थ है अंधकारी तथा रू निरोधक को कहते हैं, अर्थात जो अंधकार का नाश करे उसे गुरु कहते हैं। उपनिषदों में विद्यार्थी की कल्पना उस ज्ञान पिपासु की है जिसमें ज्ञान प्राप्त करने की उत्कट अभिलाषा है तथा जो ज्ञान पिपासा की तृप्ति के लिए किसी योग्य गुरु की तलाश करता है। शिक्षा ग्रहण करने के लिए किसी आयु की कोई सीमा नहीं है। जीवन की किसी अवस्था में ज्ञान पिपासा जागृत हो सकती है। ज्ञान प्राप्ति का समय भी कोई निश्चित नहीं है। कोई शिष्य स्वल्प श्रम से अत्यंत कम समय में ज्ञान प्राप्त कर सकता है और किसी को लंबे समय तक साधना करनी पड़ सकती है। उपनिषदकार अनिवार्य शिक्षा में विश्वास नहीं करते। अनिच्छा से शिक्षा प्रदान नहीं की जा सकती। फिर सभी के लिए एक समान शिक्षा उचित भी नहीं है। छात्र के मन में शिक्षा ग्रहण करने की प्रेरणा उत्पन्न होनी चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति ज्ञान प्राप्ति के लिए योग्य नहीं माना जाता। ज्ञान अनंत शक्ति का स्तोता होता है। अयोग्य व्यक्ति के हाथ में यह शक्ति विनाशकारी साबित हो सकती है। अर्ध विदग्ध ज्ञान लाभ की अपेक्षा हानि कर सकता है। शिक्षक की यह स्वायत्तता है कि वह जिसे चाहे उसे शिष्य के रूप में स्वीकार करे और जिसे योग्य न समझे उसे स्वीकार न करे। किसी व्यक्ति को शिष्य के रूप में ग्रहण करने के लिए उसे विवश नहीं किया जा सकता।
विद्यार्थी से गुरु के प्रति समर्थन भाव की अपेक्षा की गई है। श्रद्धावान प्रणिपातेन जैसे वाक्यों से उपनिषदीय संदर्भ में शिक्षा की विस्तृत चर्चा मिलती है। ज्ञान प्राप्ति के सोपानों का यदि विश्लेषण किया जाए तो यह सोपान अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। शिष्य आत्मज्ञान की शिक्षा प्राप्त करने के लिए गुरु के समीप उपस्थित होता है। छात्र की शैक्षिकी पृष्ठभूमि जानने के बाद अध्यापक यह निर्णय लेता है कि उक्त व्यक्ति शिष्य बनने लायक है या नहीं। यदि शिक्षक अपने आप को इस योग्य नहीं मानता कि वह व्यक्ति विशेष की योग्यता के अनुरूप उसे ज्ञान सके, तो उसे उपयुक्त शिक्षक के पास भेज देता है। शिक्षा आरंभ होने का प्रथम चरण तब प्रारंभ होता है जब गुरु उसे बाहरी जगत का अध्ययन करने के लिए आदेश देता है। सर्व खलु इदं ब्रह्म, यह समस्त विश्व ब्रह्म है। विद्यार्थी इस विश्व में व्याप्त ब्रह्म स्वरूप का अध्ययन करता है। इसमें जीवन के व्यवहारिक पक्ष का अध्ययन निहित होता है। दूसरा चरण तत्वमसि अर्थात ब्रह्म तुम हो। इस स्थिति में अध्यापक अध्येता को ब्रह्म के साथ उसके तादात्म्य की बात समझाता है। अध्यापक के निर्देशों का प्रत्यक्ष एवं परोक्ष दोनों ही रूपों से पालन होता है। अंतिम चरण सोहम अर्थात मैं ब्रह्म हूँ का है। इस स्थिति में आत्मज्ञान की प्राप्ति हो जाती है तथा व्यक्तित्व का इस प्रकार रूपांतरण हो जाता है कि गुण सहज हो जाते हैं। मैं क्या करूँ, क्या करना पुण्य है और क्या पाप है आदि सभी प्रकार की दुविधाएँ समाप्त हो जाती है और जीवन का अंतिम लक्ष्य जिसे आनंद कहा जाता है, प्राप्त हो जाता है। आत्मोन्नति की इस संपूर्ण भूमिका में शिक्षक का महत्वपूर्ण स्थान है।